नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए Mysore Palace की inside video लेके आई हूँ। साथ ही इसकी इनसाइड हिस्ट्री भी आप सभी के साथ शेयर करूँगी। Mysore Palace भारत के दक्षिण राज्य में स्थित है। यह karnataka राज्य के Mysore ज़िले में स्थित है। Mysore Palace का एक शाही इतिहास है। दोस्तों, Mysore Palace जितना ही खूबसूरत है उतना ही खूबसूरत इसका इतिहास। यहाँ यह महल का फ्रंट साइड वीडियो है। दोस्तों, ये जो लाइट और बल्ब देख रहे हैं ना, यहाँ पे Dussehra के समय Mysore Palace को लाइट से, रोशनी से सजाया जाता है और महल को बहुत ही सुंदर से सुसज्जित किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर Mysore Palace घूमने का सबसे बेस्ट टाइम है दुर्गा पूजा Dussehra के समय। ये Mysore Palace का एंट्रेंस है। यहाँ पर आपको जाने के लिए हंड्रेड रुपीज़ टिकट लेनी पड़ेगी। दोस्तों, Mysore Palace को अम्बा बिला पैलेस के नाम से जाना जाता है, क्योंकि माँ राजा कृष्ण देव राय माँ दुर्गा के बहुत बड़े भक्त थे और कहा जाता है कि वो उनकी कुल देवी थी, तो इसलिए इस Mysore Palace का नाम अम्बा बिला पैलेस भी जाना जाता है। महल के चार द्वार हैं। जैसे आप इंटर करेंगे ना तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि महल में पुराने ज़माने की जो तस्वीर है, महल की जो भी अवशेष हैं, ये पालकी है। दुर्गा पूजा के समय यहाँ पर माँ चामुंडा की शाही पालकी आज भी Dussehra के टाइम निकाला जाता है और महल काफ़ी खूबसूरत और बहुत बहुत ही नक्काशी के द्वारा बनाया गया है। महल इंटर करते आपके महल के चारों तरफ बहुत सारी गैलरी में तस्वीर लगी रहती है। ये अंग्रेज़ों के टाइम की तस्वीर है, जब देश में अंग्रेजी हुकूमत थी। यहाँ से आप कल्याण मंडप देख सकते हैं। आगे की वीडियो में मैं सारी बातें कल्याण मंडप के बारे में बताऊंगी। कल्याण मंडप मतलब शादी का विवाह स्थल। शाही महल में जो भी पूजा पाठ, शादी ब्याह का कार्यक्रम होता था तो इस कल्याण मंडप में होता था। ये काफ़ी बड़ी परिसर में है, यूँ कहें महल के बीचों बीच है यह। और यहाँ आप देख रहे हैं कि अभी भी इसे साफ़ सफाई का पूरा ख्याल रखा गया। यहाँ पे जो बीच का स्तंभ है, ये चारों तरफ से इसके बड़े बड़े खम्भे हैं और इस खम्भे में नीले और पीले रंग की कलर से पुताई की गई है। और साथ ही इसका फर्श आप देख सकते हैं दाना मोजाई किया हुआ है, जो कि अभी भी काफ़ी चमक रहा है। ये महल का फर्श है जो कि खूबसूरती से बनाया गया है। उन्नीस सौ बीस में कहा जाता है कि इसके बारे में कि इस महल का निर्माण निर्माण हुआ था। यहाँ पर आप कुछ शाही राज परिवार की तस्वीरें देख सकते हैं जो कि महल की गैलरी में लगी हुई है।
महल महाराज कृष्णदेव राय की है और यह महल में यहाँ राजमाता की भी तस्वीर लगी है, शाही परिवार के सभी नाते रिश्तेदार की तस्वीर लगी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रतिदिन यहाँ काफ़ी मात्रा में पर्यटक आते हैं और इस महल को बहुत करीब से देखते हैं। यह महल में राजा महाराजा के समय की संदूक है, जिसमें कुछ में औजार रखे जाते थे और कुछ संदूक में ज्वेलरी रखी जाती थी। यह महल के दूसरे गेट में जाने का एंट्रेंस गेट है। ये देख सकते हैं कि कितनी बारीकी नक्काशी की हुई है, जिसे मैंने बहुत करीब से कैमरा से लेके शूट किया है। तो आप देख सकते हैं कि महल कितना सुनियोजित ढंग से बनाया गया है। इसके खंभे आज भी काफ़ी मजबूत दिखते हैं। साइड साइड में महल के द्वार के किनारे में आप देख सकते हैं कि गोल्डन कलर का पेंट किया गया है और ये जो दरवाज़ा है, जो एक महल से दूसरे ऊपर जाने का जो एंट्रेंस गेट है, काफ़ी मजबूत है और सागवान की लकड़ी से इसे बनाया गया है। महल की दीवारों में आप देख सकते हैं काफ़ी चमकदार दीवा, दीवारें हैं और इसमें नीले पीले रंग की दाना मोजाइक का काम किया हुआ है और महल को पूरे महल को पेंटिंग और तस्वीरों से सुसज्जित किया गया है। राजा कृष्ण राज वाडियर के समय जन्माष्टमी महोत्सव मनाया जा रहा था, उस समय की यह तस्वीर है। पूरे पारंपरिक रीति रिवाज से आज भी यहाँ कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाती है। ये महल के बीच का आंगन है, यहाँ पर शाही अखाड़ा होता था। ये महल का आप एंट्रेंस देख सकते हैं कितना खूबसूरत है। यहाँ पे फिल्मों की शूटिंग भी हुई है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि राजमहल में चढ़ते चढ़ते सीढ़ियों से हम लोग सेकेंड फ्लोर पर पहुँच चुके हैं। और यहाँ का गेट आप किसी भी चारों तरफ से देखिए, राजा जहाँ भी दरबार लगाता था उसे सारे प्रजा यहाँ से दिखती थी। ये हम लोग सेकंड फ्लोर पे आ चुके हैं। महल का सेकंड फ्लोर है। यहाँ पर जनता दरबार लगता था और यहाँ की जो महल की छत है आप देख सकते हैं, इसमें बादल बादल की तस्वीर बना गई है बनाई गई है। और यहाँ से आप राजा राज दरबार लगाते थे और जनता उनसे अपनी सुख दुख शेयर करती थी। ऊपर में महल का झरोखा है जहाँ रानियाँ बैठती थी और राजा राज दरबार लगाते थे, तो वो राज दरबार को लाइव देखती थी वहाँ बैठकर।
महल बहुत खूबसूरत है, बहुत सुंदर ढंग से बनाया गया है और यह चोल साम्राज्य के समय की जो भी संस्कृति के हिसाब से बनाया है, काफ़ी वास्तु के हिंदू वास्तुशास्त्र के हिसाब से महल का निर्माण किया गया है। महल कई एकड़ में फैला हुआ महल है और यहाँ चोल साम्राज्य के राजाधिराज रहा करते थे। यहाँ पे आप महल का ये महल की यह तीन मंजिला महल है, ती, तीन मंजिला महल है, first floor, second floor, third floor. यह हम लोग थर्ड फ्लोर पे आ चुके हैं। यहाँ पर जनता दरबार के बाद यहाँ प्राइवेट दरबार लगता था, जो कि राजा के कुछ मंत्री और राज दरबार के कुछ परिवार के लोग अपने सुख दुख राजा से शेयर किया करते थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत ऊपर लकड़ी का काम किया हुआ है, काफ़ी नक्काशी का काम किया गया है, जो कि आज भी संभाल के रखा गया है। महल के जो खंभे हैं नीले और पीले रंग से पेंटिंग की गई है और साथ में सुनहरे कलर से बहुत खूबसूरती से बनाया गया है। ये महल की सबसे प्लस प्लस पॉइंट ये है कि आज भी इसे बहुत खूबसूरती से मेंटेन किया गया है। महल आप आज भी जाओगे तो काफ़ी खूबसूरत और चमक दमकता हुआ दिखेगा। महल का छत मुझे बहुत पसंद आया, देखिए कितना बारीक काम। इसके बाद महल में नीचे जाने का रास्ता है। महल में नीचे जाने के दो रास्ते हैं। यहाँ पर एक चांदी का द्वार है, लक, ये ऐसा प्रतीत होता है ये पूजा घर है महल का। और यहाँ पर दरवाजे पे आप भगवान की तस्वीर देख सकते हैं। महल पूरी तरह ख़त्म होने के बाद नीचे सीढ़ियों से उतर कर आना पड़ता है। यहाँ पर छोटी बड़ी बारह मंदिरें हैं। महल काफ़ी बड़े परिसर में है और Mysore Palace में दुर्गा पूजा के समय आप देख सकते हैं कि लाखों लाइट्स जलने के बाद महल कितना खूबसूरत दिखता है। Mysore आप जब भी घूमने जाएं तो दशहरे के सामने समय जाएं, क्योंकि दशहरे के समय एक बड़ा आयोजन होता है, तभी Mysore Palace घूमने का आनंद है।